जेहें दोस्तो मैं सचेन आप सब का स्वागत करता हूं SD campus पर कैसे हैं आप सबी उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे आप स्वास्त होंगे मस्त होंगे जबरजस्त होंगे और अपनी तयारी को लेकर बहुत अच्छे से dedicate होंगे तो आप जिस चीज का एक लंबे समय से इंतजार कर रहे थे, रेडियो अपरेटर की exam date का आप लोग एक लंबे समय से इंतजार कर रहे थे, तो finally board की तरब से notice आ गया है, जिसमें exam date अनाउंस हो चुकी है, तो अब आपके पास बहुत कम समय बचा हुआ है, और इस कम समय में आ करने जा रहा हूँ, top 10 pyq, top 10 pyq, top 10 pyq का मतलब यह हुआ, कि UPSI के परिक्षा 2017 में और 2021 में, तो इसमें जो भी top 10 question होंगे, वो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से कराने बाला हूँ, LCM HSCF topic से, जो top 10 question मेरे भाही वनेंगे, वो question में लेके आप सभी के बीच हाजीर हूँ और ऐसे question आपके exam में पूछे ही पूछे जाते हैं, तो सभी प्रिविद्यारती इस वीडियो को सबसे पहले तो एक बार share करेंगे अच्छे से और वीडियो को like भी करेंगे, तो चलिए दोस्तों बिना time based किये session की सुरुवात करते हैं, आप सभी विद्यारती इस बात को ज आजिर है, only on 99 रुपीज में आप किसी भी exam की test series को purchase करके हमारे साथ जोड़ सकते हैं, और अपनी speed, accuracy और time management को improve कर सकते हैं, तो चलिए दोस्तों बिना time based किये session की सुरुवात करते हैं, आप सभी को पता है कि radio operator target batch की class है आपकी daily चल रही हैं, जिसमें सबसे पहले एक बज़ जिसे केसरी सार आपको Hindi पढ़ाते हैं, ये radio operator की class हैं तो चली ही रही हैं, और ये आपकी चलती भी रहेंगी continue, जो मैं ये top 10 question की series आपके लिए लेके हाजिर हूँ, इन top 10 question की अगर मैं बात करूँ तो हर एक topic के मैं 10 question आपको कराने बाला हूँ, तो आज हम लोग पढ़ने के वाले हैं, LCM HCF के top 10 question, अब सोचिएगा 2017-2018, sorry, 2017-2021, दोनों में से मैंने top 10 question निकाले, आप top 10 कैसे question होगे, आप खुछ समझ सकते हो, कि बहुत question जो exam में आने की possibility सबसे ज़्यादा रखते हैं, आजाए, पहला question आपके screen पे है, 6Y7, 27Y14, 15Y14, और फिर लिखा हूँ है 12Y7 क आपको HCF बताना है, तो जब भी एक fraction value का आप HCF बताओगे, जैसे 6Y7 है, फिर क्या है 27Y14 है, फिर क्या है आगे बढ़ोगे, तो आगे लिखा हूँ है 15Y14, 15Y14, और उसके आगे बढ़ोगे, तो क्या लिखा हूँ है 12Y7, अब आपको क्या करना है, आपको इसका HCF निकालन हो, तो उसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले, HCF अगर पूछा जाए, तो आप numerator को HCF निकाल दो, और अगर आप से LCM पूछा जाता, तो हम numerator का LCM निकालते, बट हम से पूछा गया है HCF, तो हम numerator का क्या निकालेंगे HCF, तो जब भी आप किन ही दी गई संख्याओं का HCF निकालते हैं, तो उसमें सबसे छोटा नंबर पकड़ो, जैसे हमें 6, 27, 15 बारे का HCF निकालना, तो सबसे छोटी संख्याओ 6, क्या 6 से बाकी संख्याओं बिवाजी थे, नहीं है, तो सर इसका मतलब 6 आपका HCF नहीं होगा, अब क्या करेंगे दूसरा step, अगर ऐसा नहीं ह तब क्या करेंगे, तब आप कोई भी दो संख्याओं के बीच में minimum difference देखो, जैसे मैंने यहाँ पर देखा कि 15 और 12 के बीच में 3 का difference है, क्या इस difference से 6, 27, 15, 12 बारे बिवाजी थे, जी बिल्कुल है, तो इसका मतलब HCF तो बन गया आपका 3, अब बात आती है denominator की, numerator का तो आ अगर हम 7, 14 का LCM निकालेंगे, तो 14 निकल के आ जाएगा, तो 3Y14, आपके कुश्यन का option B बिल्कुल सही जबाब आ जाएगा, यह UPSI की परिच्छा में 16 दिसंबर 2017 को second sitting में पूछा गया कुश्यन है, चलिए, अब हम बढ़ते हैं अपनी दूसरी कुश्यन की तरफ, अगर जब हम किसी संख्या से, मेरे भाई वह है बड़ी से बड़ी हमें संख्या बतानी है, जिस संख्या से हम 739 को भाग करें, तो 9 सेसफल बचें और 901 को भाग करें, तो 5 सेसफल बचें, तो भाई हम क्या करेंगे, जो सेस बच रहें उसको घटा दू, तो 739 में से 9 घटाओग यह देखना है कि इन में से 4 option में से कौन सा option yoga ऐसा है जो इन दोनों संख्याओं को मेरे बाई बिभाजित कर सकता है या आप ऐसे समन्हज़ो कि आप दोनों का HSCF निकालो, तो जब आप इन दोनों का HSCF निकालोगे, तो कैसे निकालोगे, देखो समझो, छोटी संख्या से बड़ी संख्या विभाजित तो है नहीं, तो अब सर HSCF कैसे निकालें, हम इन दोनों के बीच में difference देखेंगे, तो 6 से 0 जाएगा 6 बचेगा, और 9 में से 2 जाएगा तो सर 7 बचेगा, और 8 में से 7 जाएगा, कितना बचेगा, एक बचेगा तो मेरे दोस्त, आप जड़ा एक बात बताओं जो यह आपके सामने आ चुका है 176, तो 176 किस किस से डिविजवल है, तो आप देखेंगे, यह 176 16 से डिविजवल है, इसका मतलब 16 हमारी कुश्यन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, बात किलियर है कि नहीं है, हुपसो यह कुश्यन आपको समझ में आ गया होगा, चलिए मेरे दोस्त, अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरी कुश्यन की तरफ, और तीसरा कुश्यन लाजवाब कुश्यन जो आपकी स्क्रीन पर है, आप इस कुश्यन को पढ़िएगा तो सर कुश्यन आपसे यह कह रहा है कि सबसे बड़ी संख्या ग्याद करें जो 18100 से छोटी हो जो 1800 से क्या होनी चाहिए चोटी होना चाहिए और वो 6, 12 और 18 से विभाजित होनी चाहिए तो इन 4 उप्सन में देखेगा 1800 से छोटी होनी चाहिए तो पहला उप्सन तो बनेगा नहीं बिल्कुल नहीं बनेगा, अगर में बाकी की बात करें तो बाकी तीनो नम्मर ऐसे हैं जो 1800 से छोटे हैं तो इन मेरे भाई आपसे कुश्यन नहीं कहा कि सबसे बड़ी संख्या ग्याद करें सबसे बड़ी संख्या आपको बतानी है तो इन 3 संख्यां में से बड़ी संख्या कौन से है उप्सन B तो उप्सन B आंसर मत कर देना अभी अभी आप चेक करिए जो ये मेरे भाई संख्या है कि ये 6 से 12 से और 18 से विभाजित है तो भाई इसे 6 से भाग करते हैं तो जब हम 6 से भाग करेंगे तो 6 दूनी 12 तो कितना बचेगा 12 के बाद 5 बचेगा 694 ये 6 से कट जाएगा अगर 12 से भाग करते हैं तो 12 इकम 12 कितना बचेगा 5 बचेगा 56 हो जाएगा 12 दूनी 24 12 चोके 48 48 के बाद 8 बचेगा 84 हो जाएगा 12 से कट जाएगा 18 से अगर में इसे भाग करते हैं तो जो संख्या मेरे भाई 18 से विभाजित होगी वो संख्या क्या 9 और 2 दोनों से विभाजित होगी जी बिल्कुल तो ये संख्या 2 से विभाजित है क्या 9 से विभाजित है तो जो संख्या 9 से विभाजित होगी उसके अंकों का योग भी 9 से विभाजित होगा तो 8 और 1 9 9 और 10 19 हो जाएगा बताओ क्या 19 9 से विभाजित है स तो ये भी option नहीं हो सकता, option बचा केबल option D, बताए क्लियर है न सबको, होप सो ये बात आपको समझ में आने लग रही होगी, अब चलते हैं हम साथियों अपने next question की तरह, और ये next question आपकी screen पर है, अगर आप इस question को देखेंगे, तो ये question आपकी UPSI की परिच्छा में दो बा को पूछा गया है, मेरे दोस्त, इन 10 question में पूरा LCM, HCF आपका revise भी हो जाएगा, right, मेरी बात को समझ पा रहें, तो चलिए जरा इस question को हम लोग जामा पहनाते हैं, और बहुत ही अच्छे approach के according समझने बाले हैं, question कह रहा है कि दो संख्याओं का HCF मेरे सामने दिया जा रहा दो संख्याओं हैं, और उन दोनों का HCF जो है, वो कितना है, वो है 37, और अब आपसे question ये बोला है, कि भाई, उनके लगुत्तम समापवर्तक के अन्य दो भाजक, जो LCM को individual करते हैं, उसके अन्य दो भाजक क्या हैं, 13 और 17 हैं, तो उनमें सबसे बड़ी संख्या आपको ब बड़ा वाला भाजक पकड़ लो, तो है भीया भाजक 17, तो 17 की गुड़ां बस इसमें कर दो केबल मात्रो, और आपके question का आपको जबाब मिल जाएगा, 17, 17, 11 हो जाएगा, 17, 17, 31 हो जाएगा, 51 और 11 कितना हो जाएगा, 52 और 10 कितना हो जाएगा, 62 हो जाएगा, तो 639 आप को बीडियो पसंदार है, तो बीडियो को like and share करना बिलकुल मत बोलेगा, top 10 question साथियों कर रहे हैं हम लोग, आजाएगे, अपनी next question की तरह बढ़ते हैं, और hope so ये question आप लोग कर पाऊगे, अब देखिए, उसी type का अगला question, जो question 1 December 2021 को भी पूछा गया, UPSI में, और 15 December, व आप ज़रा इस question को समझते हैं, question कह रहा कि दो संख्याओं का HSEF 23 है, और उनके लगुत्तम समापवर्तक, यानि कि LCM के अन्य दो भाजक diviser, क्या है, 26 और 27 है, तो इन में से छोटी संख्या बतानी है, तो छोटा diviser दीखना, छोटा diviser क्या है, मिर भाई, 26 है, तो आप क्या करेंगे, HSEF तो हैसर 23, और छोटा diviser क्या है, छोटा diviser है, 26, आपस में इन दोनों की multiplication कर दो, आपको आपके question का जवाब मिल जाएगा, तो दोस्ते जब इस question को आप लोग कैल्कुलेट करोगे, तो तेज चिके कितना हो जाएगा, 6, 38, 6, 12, 12, 13, 138 होता है, 23, 6, 138 होता है, तो 8 यहां लिखोगे, 13 आपका carry हो जाएगा, अब 23 दूनी कितना हो जाएगा, 46, और जब 46 इसके साथ जोड़ोगे, तो यह कितना बन जाएगा, यह बन जाएगा, 598, क्या हो जाएगा, 598 आंसर बन जाएगा, जो कि option number C में दिया जा रहा है, 598 बिल बे और राइट आंसर होप सो यह भी question आपको बहुत बहुतर अंदाज में clear होने लग रहा होगा, अब मेरे किसी भी भाई को यहां तक तो कोई doubt होना नहीं चाहिए, चलिए दोस्तों हम बढ़ते हैं अपने next question की तरब, और इस next question को देखेगा, इसकी language देखीगा, कितनी बड़ी शी language आपको दि पूछा गया, और UPSI की मुख्य परिक्षा 2014 में भी पूछा गया, और यह question 2017 में भी पूछा गया, यहां किसी तरीके से miss हो गया, राइट, चलिए, तो मेरे दोस्त आजाएए, अब ज़रा इस question को समझते हैं, question आप से कह रहा है कि एक दुकंदार के पास तीन अलग-अलग quality के oil है, तेल है, कह रहा है कि पिर्थम गुडवत्ता वाला 598 लीटर, और दुतिय गुडवत्ता वाला 644 लीटर, और तृतिय गुडवत्ता वाला 666 लीटर है, एक समान, एक समान, माप की बोतलों की नियूनितम संभावित संख्या ग्याद कीजिए, जिसमें बिना अलग अलग गुडवत्ता वाला तेल भरा जा सके, मेरे दोस्त आजाईए, अब इस कुश्यन को हम लोग कैल्कुलेट करते हैं, तो सबसे पहले जो तीनों quality है, उनको आप यहां लिखलो, 598 लीटर, और दूसरी गुडवत्ता वाला तेल कितना है, 644 लीटर, और तीसरी ग HCF निकालने लग जाओं, तो सबसे पहले सबसे छोटी संख्या को दिखो, क्या सबसे छोटी संख्या से बाकी संख्या विवाजिते नहीं हैं, तो आप minimum difference देखो, दो संख्याओं के बीच में, तो हमें यहां पर minimum difference मिलेगा, तो कितना मिलेगा, मेरे भाई, 7 में से 4 598, अभी मैं आपको कुशन बहुत बारी के से समझाने वाला हूँ, 598 डिवाइडवाई 23, फिर क्या करोगे पिलस, फिर लिखो 644 डिवाइडवाई 23, फिर आगे बढ़ो, पिलस का सिंबल लगाओ, और यहां लिखो 667 डिवाइडवाई 23, अब जरा इस कुशन को पढ़ो कुशन से आप से ये का था कि एक दुकंदार है जिसके पास 3 quality के तेल है और उसके मात्रा आपको दी गई है, अब हमसे कुशन ने आगे ये भी बूला है कि एक समान माप की बोतलों की नियुनितम संख्या बतानी है, अब आपको ये बताना है कि कितनी बोतल ऐसी होंगी, ज क्या होना चाहिए, तेल होना चाहिए, तो मेरे भाई मैंने ये देखा कि जो बोतल होगी, तो हम कैसे निकालेंगे, कि एक बोतल में कितनी मात्रा आएगी, तो हम इन तीनों का HSEF लेंगे, तो HSEF का मतलब ये हुआ, कि एक बोतल में इतना oil आएगा मेरे according एक बोतल में 30 लीटर oil आएगा तो पहली quality की कितनी बोतलें बनेंगी 598 लीटर तेल है और एक लीटर में 30 लीटर आएगा तो बताओ पहले वाले quality की कितनी बोतल बन जाएगी तो 30 दूनी 46 और 30 दूनी 46 हो जाएगा और अगर आप 69 में से 46 को बचेगा दोस्त तीन और एक 13 बचेगा और यह वन गया 8 राइट क्योंकि यह 8 था वो मैंने यहां पर उतार लिया अब कितनी बार भाग जाएगा दोस्त अगर मैं अब भाग करने लग जाओ तो छेती अठारा चेह दूनी 12 और एक 13 यानि कि 6 बार भाग जाएगा यानि कि तेश का भाग जाब 598 में करोगे तो 26 बार भाग जाएगा यानि कि तेश तेश लेटर की कितनी बोतल होंगी मेरे भाई ऐसी 26 बोतल होंगी पहली क्वालिटी के ओयल की आजाओ अब इसका भाग करो तेश दूनी 46 तेश दूनी 46 हो जाएगा तो अगर आप 46 को घटाओगे 64 में से तो कितना बचेगा तेश दूनी 46 अब मेरे भाई 64 में से जब 46 घटाओगे 14 में से 6 जाएगा और जब 14 में से 6 जाएगा तो 8 बचेगा और 5 में से 4 जाएगा एक बचेगा और ये कितना है 4 अब मेरे दोस्त तेश का भाग करो 184 में कितनी बार जाएगा तो 6 अगर ह तेस दूनी 46 करोगे सर, तो 20 बचेगा, तेस दूनी 46 के बाद 20 बचा, बचा की नहीं बचा? बिलकुल, और जब 20 बचा तो आप इस साथ को और उतार लो, अब तेस का भाग करो, नो तिया 27, नो दूनी 18, नो बार जाएगा, अब इन तीनों को जोड़े लो, पहली quality की 26 बोतल होंगी, और तीसरी quality की 29 बोतल होंगी, सब को जोड़े लो, तो 9 और 8 देखेगा, यहां, 8-8, 16 और 1, 17, 17, 23, 20 और 3, कितना हो जाएगा, 23, 2 केरी हुआ, 2 केरी वाला और 2, 4 और 2, 6 और 2, 8, तो 83 ऐसी बोतल हो जाए, मेरे भाई कितनी बोतल होंगी, टोटल 83 बोतल होंगी, ब आपकी स्क्रीन पर है, यह UPSI की परिक्षा में, 14 और 25 नमंबर 2021 की second sitting में पूछा गया question है, बताइए, इस question का सही जबाब क्या हो जाएगा, आजाए, सबसे पहले मेरे दोस्त, हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इस question को पढ़ेंगे, और अगर मेरे भाई, वीडियो आपको पसंदार है, तो वीडियो को like and share करना बिल्कुल मत भूलेगा, आजाए, जरा सवाल को पढ़ते हैं, एक बनपाल, 52 नीम के पेड़, और 68 ओक, यानि कि सहाब वलूत के पेड़, और 104 बर्गत के पेड़ों को समान पंक्तियों में, समान पंक्तियों में, इनकी पेड़ों की संख्या के संदर्ब में लगाना चाहता है, साथ ही वह पेड़ों की अलग-अलग पंक्तिया बनाना चाहता है, यानि कि एक पंक्ती में केवल एक परकार का पौधा रहे, तो आवस्यों की संख्या बताओ, मेरे बाई, एक कोई person है, जिसके पास तीन प्रकार के पौधे हैं और वो ये चाहता कि एक पंक्ती में मेरे भाई एक ही प्रकार के पौधे वाएं तो आपको ये बताना है कि टोटल वो कितनी पंक्ती लगाएगा और हर एक पंक्ती में हर एक प्रकार के बराबर पौधे आएं यह बात आप से पूछी जा रहे है, तो इन तीनों का HSEF निकालो सबसे पहले, 52,78,104 का आप HSEF निकालो, तो HSEF जब आप निकालोगे, तो क्या निकल के आएगा, दिखेगा, तो 26 से, तो भाई, 26 के 12, 2 दूनी 4 और 5 दो बार जाएगा, 26 का इसमें भाग जाएगा, तो 3, 6 6, 18, 3 दूनी 6 और 1, 7, 3 बार जाएगा, और अगर मैं 26 से इसको भाग करता हूँ, तो 6, 4, 24, 6, मेरे भाई, अगर हम 6, 4, 6, 24, 4 दूनी 8 और 2, 10, भाई, यह 26 भी HSEF बन रहा है, इसका मतलब 26 भी HSEF बन रहा है, तो 3, 2, 5, 2, 7, 3 और 2, 5, और 2, 7 बन जाएगा, इस तरीके से 26, 4, 3, 7, 2, 9, इस तरीके से हमारी कुश्यन का जो जबाब बनेगा, वो बनेगा, ओप्सन नमर B, क्लियर है, मेरे भाई, क्लियर है, पहले से क्लियर है, इधर देखो, हम लोग क्या करी, एक फेक्टर और आगे पहुँच गए, यानि कि हम लोगों ने HSEF 13 निकाला था, जो हर एक पंक्ती में 26 पौदे आएंगे, तो पहले प्रकार के पौदे की कितनी पंक्ती लगेंगी, दो पंक्ती लगेंगी, और दूसरे प्रकार के पौदे की तीन पंक्ती लगेंगी, और तीसरे प्रकार के पौदे की चार पंक्ती लगेंगी, टोटल पंक्ती कितनी हो और ये कुश्यन 16 दिसंबर 2017 को second sitting में पूछा गया, एक दुकंदार के पास तीन भिन गुडवत्ता का मिल्क है, पहली गुडवत्ता का 475 लीटर दूद है, दूसरी गुडवत्ता का 513 लीटर दूद है, और तीसरी गुडवत्ता का 532 लीटर दूद है, एक समान माप की ब्य फिर वही तरीका, 475, फिर क्या हो जाएगा, मेरे भाई 513, और उसके बाद क्या है, उसके बाद है 532, अब आपको इन तीनों का एक से बड़ी संख्या होती है, जो इन तीनों को विभाजित कर दे, तो साब हम इन दो संख्याओं के बीच का डिफरेंस देखेंगे, तो कित पाये जा गया, 19 दूनी 38, 19 दूनी 38 के बाद कितना बचेगा मेरे भाई, 9 बचेगा, 19 95, मेरे भाई, अब हम ये कहेंगे, कि एक बरतन में 19 लीटर दूद आएगा, तो 19 से अगर मैं इसमें भाग करेंगे, तो 19 दूनी 38, 19 95, यानि कि 25 बरतन भरे जाएंगे, इस 19 लीटर के राइट मेरी बात को समझ गए, अगर मैं 19 से इसको भाग करूँ, तो 19 दूनी 38, 19 दूनी 38 के बाद, मेरे भाई 51 में से अगर मैं 38 को घटाओं, तो कितना बचेगा, 11 में से 8 जाएगा, 9 10 11, 8 9 10 11, तीन बचेगा, और 4 में से 3 जाएगा, एक 13 बचेगा, और यहां कितना है, 3 तो भया यह कितना हो जाएगा 19 614, 19 713, आगे बढ़ जाओ, आगे बढ़ोगे पिलस, अब 19 दूनी 38, अगर हम 532 में भाग कर रहें 19 का, तो 19 दूनी 38 हो जाएगा, मेरे भाई अब कितना बचेगा, 13 में से 8 जाएगा, 5 और 4 में से 3 जाएगा, एक, वो 19 अठे कितना हो चली, अब सबको add कर दो, तो 8, 7, 15, 5, 20 हो जाएगा, 2, 4, 6, और 2, 8 हो जाएगा, आपके question का जो सही जवाब बनेगा, वो बनेगा 80, clear है ना सबको, तो इस type के मैंने आपको 3 question करा दिये, मेरे दोस्तों, अब ये question आपको, मेरे भाई doubtful नहीं रहे होंगी, अगला question जो आप चालू किये गए थे, अगली बार किस समय पर सभी वल्व एक साथ जलेंगे, तो हम इन तीनों का क्या लेंगे, LCM लेंगे, चारों का, किस का, दो का, तीन का, चार का, पांच का, तो पांच चो के बीस, और मेरे भाई, पांच चो के बीस तीया, कितना हो जाएगा, 60, 60 LCM आ पतलव, आठ वजे के एक घंटे वाद, यानि कि नो बजे, कितने वजे, नो बजे, रात को नो बजे मेरे भाई, वो फिर एक साथ जलेंगे, बात क्लियर है कि नहीं है, चले, अब बरते हैं हम अपने लाश्ट कुशिन की तरब, आजाएए, जरा इस कुशिन का आप लोग 25 है, अगर इन संख्याओं में से 75 है, तो दूसरी संख्या बताओ, देखो साथियो, कभी भी दो संख्याओं हों, जैसे एक संख्या A है और दूसरी संख्या B है, तो इन दोनों संख्याओं का multiplication, इन दोनों के LCM, गुरें, इन दोनों के HCF के equal होता है, कभी भी आपके सामने दो संख्याओं हों, अगर मैं उन दोनों संख्याओं का multiplication करूँ, तो जो value निकल के आएगी, वो उन दोनों के LCM, और उन दोनों के HCF के multiplication के बराबर होगी, कुश्यन आपसे ये कह रहा है, कि उनका लगुत्तम समापवर्तक कितना है, 375 है, दो संख्याओं जिनका LCM कितना ह 375 है, और उनका HCF कितना है, 25 यानि कि 25 है, अब आपसे कुश्यन ये कहा, अगर उन संख्याओं में से 175 है, कितनी है, 175 है, तो आपको दूसरी संख्याओं बतानी है, बहुत आसान है सर, आप आसानी से इसको calculate कर सकते हो, भया ये कितना हो जाएगा, 25 से भाग करोगे, तो 25 35 और 3 से भाग करोगे इसको, तो 3 एकम 3, 3 दू निच्छ, 3, 5, 6, 15, यानि कि दूसरी संख्या 125 हो जाएगी, कितनी हो जाएगी, 125 हो जाएगी, अब कुश्यन ने आपसे ही कहा, तो छोटी संख्या और बड़ी संख्या के बीच अनुपात बताओ, तो छोटी संख्या क्या ह 25, will be your right answer, option number C, hope so ये कुश्यन आपको समझ में आ दिया होगा, मेरे दोस्त इधर देखेगा, जो ये कुश्यन था, इस कुश्यन में हम लोगों ने किया किया, 13 भी फैक्टर है, लेकिन वो छोटा फैक्टर है, हमें चाहिए है एचस्या बड़ा फैक्टर, तो इसलिए हम इ इनी दो संख्याओं के बीच में minimum difference देखो, और उस minimum difference से तीनों संख्याओं विवाजित होनी चाहिए, तो वही आपका HSF होगा, बात clear है के नहीं है, hope so ये बात आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी, तो ये थे top 10 question, जो मैंने आज आपको complete कराई, UPSI के परिक् जन्वरी महा के अंतिम सब तहां में है, तो इसके लिए आपका target batch यूटूब पर free of cost चल रहा है, जिसमें एक बज़े से सबसे पहले में आपको math पढ़ाते हूं, दो बज़े से सिकर सर जीके पढ़ाते हैं, तीन बज़े से सागर सर साइंस पढ़ाते हैं, चार बज़े से संजय सर रीजनिंग और 5 वज़े से किसरी सर आपको हिंदी पढ़ाते हैं, और इसी के साथ मैं आप सभी को बताना चाहूंगा, कि अगर आप हमारी सपलता test series के साथ जोड़ना चाहते हैं, तो only 99 रुपीस में आप हमारी सपलता test series के साथ जोड़ सकते हैं, जिसमें exam oriented question अगर चेनल पर नए हैं, तो चेनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाए हमारे साथ, ऐसी और सांदार क्लास के लिए, तो पढ़ते रही हस्ते रही मुस्कराते रही वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताईएगा, तो बाई बाई टिक केर अगली क्लास में आप सभी इसे मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें